चिंता, सबके चेहरों पर चिंता, हर इंसान चिंता से दुखी है। चिंता दुखों की जननी है। क्यों चिंता करते हो? मैं कई बार अपने कई बच्चों को दूसरे बच्चों से पूछते हुए देखता हूँ कि बाबा के कौन से व्रत करें, बाबा का कौन सा पूजा पाठ करें कि हम बाबा के करीब हो जाएँ और हमारी ज़िंदगी से दुख दर्द दूर हो जाएँ। मेरे बच्चों, अगर तुम व्रत रखोगे तो भूखे रहोगे तो उस दिन मुझे भी भूखा रहना पड़ेगा, क्योंकि मैं भी तो कुछ नहीं खा पाऊँगा अगर मेरे बच्चे भूखे हैं। इसलिए मेरे बच्चों, अगर मेरे करीब आना चाहते हो तो व्रत ज़्यादा पूजा पाठ की ज़रूरत नहीं। ईश्वर को अपने बच्चों से कुछ भी नहीं चाहिए, बस बिना शर्त का स्नेह, ईश्वर के प्रति समर्पण और जरूरतमंदों के लिए करुणा। जरूरतमंदों का ध्यान रखो, मैं हर जन्म में तुम्हारा ध्यान रखूँगा। मेरे बच्चे, मेरे पास बैठकर अपने दिल की बात किया कर और सच्चाई के रास्ते पर चल। अगर तू सच्चाई के रास्ते पर है, मैं हमेशा तेरे साथ रहूँगा। तुम अपने विचारों, शब्दों और भावनाओं को बहुत सोच समझकर इस्तेमाल किया करो। भाग्य बहुत कठिन परीक्षा लेता है। अगर भाग्य खूब देता है तो कष्ट भी वैसे देता है। बेटा, अगर तुम्हें कोई धोखा देता है, तुम कहते हो कि प्रभु मैंने ऐसा क्या किया, मेरे साथ सब क्यों हो रहा है, बाकी सब सुख भोग रहे हैं और मैं दुख क्यों भोग रहा हूँ। मेरे बच्चे, जो प्रकृति है ना, उसका बही खाता एकदम संतुलित है। वह धोखेबाज और फरेबी को कभी नहीं भूलती। जिसने धोखा दिया है उसे फल जरूर मिलेगा। इस जन्म ना सही, शायद दस जन्मों के बाद भी मिलेगा। अगर तुम्हारी जिंदगी में धोखा है, दुख है और इस जन्म में तुम सच्चे हो, तो ये इस जन्म के नहीं, तुम्हारे पिछले जन्मों के कर्मों का फल तुम्हें मिल रहा है। तो मैं कहता हूँ कि इस जन्म में तो सोच समझ कर हर काम करो कि आगे के जन्मों में ना दुख उठाने पड़े। और मेरे बच्चे, ये भी देखो कि तुम्हारी संगति कैसी है। अगर तुम थोड़ी सी देर के लिए भी किसी ऐसे व्यक्ति के पास बैठोगे जो सिर्फ नकारात्मक बातें करता हो, तुम बिल्कुल असहज हो जाओगे और ज़्यादा देर उसके साथ रहे तो तुम खुद भी नकारात्मक विचारों वाले बन जाओगे। इसलिए संगति का हमेशा ध्यान रखो। ऐसे लोगों का साथ करो जो सत्य की राह पर चलें, धार्मिक हों। तुम धार्मिक स्थलों की यात्राएँ किया करो, सत्संग में जाया करो, तुम्हारे विचार बदलेंगे। मेरे बच्चे, जीवन बहुत सरल है, तुम लोगों ने उसे मुश्किल बना दिया है। अधिकतर समस्याएँ जो तुम्हारे जीवन में आती हैं, वे समस्याएँ तुम्हारे अपने गलत चयनों का नतीजा है। कई बार उसमें कर्म की भूमिका भी नहीं होती। तुम्हारे व्यक्तिगत निर्णय ही जीवन को नर्क बना देते हैं। इसलिए मेरे बच्चे, अपने जो भी कर्म है ना, वो सोच समझ कर करो। अपने जीवन को सरल बनाओ।